नमस्कार, मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और हम पढ़ने वाले हैं कक्षा ग्यारहवीं के लिए विषय भौतिकी। तो हम देख रहे हैं कि इसके पहले हम लोगों ने एक जो अध्याय पढ़ा हुआ था वो था इकाई एवं मापन, ठीक है, इकाई एवं मापन। और इस अध्याय में हम लोगों ने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी थी? इस अध्याय में हम लोगों ने भौतिक मात्राएं पढ़ी, उनके जो है विभिन्न प्रकार के जो है, अ, सिस्टम्स पढ़े, जैसे S I unit, M K S, C G S. उसके बाद में हम लोगों ने, अ, व्युत्पन्न मात्राएं, मूल मात्राएं पढ़ी और फिर हम लोगों ने, अ, त्रुटियां पढ़ी और उसके बाद में शुद्धता, परिशुद्धता, ये सारी चीज़ें पढ़ी जो हम पिछले अध्याय में कर चुके हैं। और आज हम एक नया अध्याय शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है एक विमीय गति, ठीक है। और एक विमीय गति में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आज हम सीखेंगे, तो चलिए देखते हैं वो क्या-क्या चीज़ें हैं। पहले हम बात करने वाले हैं बिंदु वस्तु किसे कहते हैं, फिर हम देखेंगे कि एक निर्देश तंत्र क्या होता है और उसका हमारे जीवन में क्या महत्व है। निर्देश तंत्र के कुछ प्रकार होते हैं, जैसे जड़त्वीय निर्देश तंत्र पढ़ेंगे, अजड़त्वीय निर्देश तंत्र पढ़ेंगे और फिर इस वीडियो के अंत में हम विराम एवं गति की अवस्था के बारे में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं कि हमारे पास में बिंदु वस्तु क्या है। बिंदु वस्तु का मतलब ये है कि अगर चली गई रास्ते की लंबाई की तुलना में हमारी जो वस्तु है जो गति कर रही है उसका आकार नगण्य हो, तब हम उसे बिंदु वस्तु कह सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? मतलब ये है कि जैस, जिस प्रकार हम एक रेखा लेते हैं, ठीक है, हम एक रेखा ले लेते हैं और इस रेखा में जैसे मैं अनंत बिंदु यहाँ पर रख सकता हूँ, तो क्या होगा कि ये इसलिए है क्योंकि इस रेखा की तुलना में इस बिंदु का जो परिमाण है, इसका जो आकार है, वो बिल्कुल नगण्य है। इसी तरीके से अगर रास्ते में चली गई जो जितनी दूरी है हमारी, उसकी तुलना में हमारी चलने वाली वस्तु का आकार बिल्कुल छोटा हो या नगण्य हो, तब हम उसे बिंदु वस्तु कहते हैं। अब इसका उदाहरण क्या हो सकता है? जैसे एक कमरा है और उस कमरे के अंदर एक छोटी सी चींटी यहाँ से यहाँ तक चली गई। इस कमरे की तुलना में चींटी का आकार बहुत ही छोटा है, तो कमरे के लिए चींटी एक बिंदु वस्तु हो गई। लेकिन अगर मैं अपने आप को उस कमरे में इमेजिन करूं तो मेरा आकार कमरे की तुलना में नगण्य नहीं हो सकता। कुछ लिमिटेड नंबर ऑफ मैं ही घुस सकते हैं उस कमरे में, इसलिए कमरे की तुलना में मैं बिंदु वस्तु नहीं हो सकता। लेकिन अगर मैं बोलूं कि मैं पूरे रायपुर शहर में यहाँ से वहाँ तक घूम रहा हूँ, तो रायपुर शहर के लिए मेरा आकार बिल्कुल नगण्य है, वो बिल्कुल वैसा ही है जैसे एक कमरे के लिए एक चींटी है।
ठीक है। अब क्या मैं बस को या किसी ट्रेन को एक बिंदु वस्तु मान सकता हूँ? मैं पूरी पृथ्वी को बिंदु वस्तु मान सकता हूँ अगर सूर्य के चारों ओर चल रही कक्षा की लंबाई की तुलना मैं पृथ्वी के आकार से करूँ तो बहुत ही छोटे से आकार की है। तो पृथ्वी भी एक बिंदु वस्तु हो सकती है। शर्त क्या है कि जिस रास्ते पर कोई वस्तु गति कर रही है उसकी तुलना में गति करने वाली वस्तु का आकार नगण्य हो। अब हम देखते हैं यहाँ, तो ये एक शहर का मानचित्र है भाई, और इस मानचित्र में हम क्या देख रहे हैं कि ये एक बहुत ही लंबे रास्ते का यहाँ से, अब मान लेते हैं कि यहाँ एक कार है और ये इस लंबे रास्ते से होते हुए यहाँ तक जाने वाली है। अगर मैं ये देखूँ तो मैं का रास्ते की लंबाई की तुलना में इस कार को बिंदु वस्तु मान सकता हूँ। बिंदु वस्तु को हिंदी में क्या, मतलब इंग्लिश में क्या कहते हैं? पॉइंट ऑब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद में हम अगली चीज़ें भी देख लेते हैं और हमारी अगली बात है निर्देश तंत्र क्या होता है। तो भाई हम लोगों ने क्या देखा था कि जितनी भी भौतिक मात्राएँ होती हैं उनका मापन किया जा सकता है और उसी के हिसाब से हम जो है भविष्य का निर्धारण करते हैं। तो अगर मैं किसी वस्तु की गति को एक भौतिक मात्रा मानूं, क्योंकि क्या है कि गति क्या होती है? गति होती है किसी वस्तु का एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंच जाना, ठीक है। और अगर मैं अब इसका मापन करना चाहूं कि कुल मिला के स्थान में दूरी मतलब बदलाव कितना हुआ है, कि स्थान में अंतर कितना आया है, तो उसके लिए मुझे किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी? उसके लिए मुझे ज़रूरत पड़ेगी निर्देश तंत्र की। अब ये निर्देश तंत्र के अवयव कौन-कौन से हैं? निर्देश तंत्र में सबसे पहले हमारे पास में एक प्रेक्षक होता है। ये प्रेक्षक क्या करता है? ये प्रेक्षक जो है ये देखता है और ये ही हमको बताता है कि पहले वस्तु कहाँ थी और बाद में कहाँ चली गई। तो प्रेक्षक यहाँ बैठकर कहाँ पर? मूल बिंदु पर, ठीक है। मूल बिंदु पर कौन बैठा होता है? मूल बिंदु पर प्रेक्षक बैठा होता है। और कोई वस्तु मान लेते हैं कि हमारे बिंदु ए से बिंदु बी तक जो है अगर अपना स्थान का परिवर्तन कर दे तो इस परिवर्तन की माप यही करता है, ठीक है। अब ये माप होगी कैसे? तो माप को करने के लिए हमारे पास में बहुत सारे अलग-अलग तरीके हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहला तरीका देखते हैं कि मान लेते हैं कि हमारी गति सिर्फ एक रेखा के अनुदिश हो रही है, एक ही रेखा में आगे या पीछे जाना है। तो हम क्या करते हैं, नंबर सिस्टम में देखिए आपको याद होगा कि एक नंबर लाइन है, यहाँ पर शून्य, एक, दो, तीन, चार, समान दूरियों पर हम लोगों ने बिंदु ऐसे बना रखे हैं। यहाँ ऋण एक, यहाँ ऋण दो, यहाँ ऋण तीन और यहाँ ऋण चार। अब अगर मैं आपको गति के बारे में बताऊं तो मानते हैं कि वस्तु जो है शून्य पर थी, ठीक है, फिर ये यहाँ से उठ के चार पर चली गई, फिर दूसरी बार में क्या हुआ, यहाँ चार से ये उठ के ऋण दो पर चली गई सी, और उसके बाद में यहाँ से जो है वो कहीं और चली गई, मान लेते हैं कि ये वापस दो पर आ गई। तो ये जो गति हुई है इसको हम किस तरीके से नाप सकते हैं? हमारा मूल बिंदु या प्रेक्षण बिंदु क्या हुआ? शून्य। और यहाँ की तुलना में वो दाएँ या बाएँ कितनी दूर चलती है ये हम नाप सकते हैं। लेकिन अब अगर मैं आपसे कहूँ कि एक कैरम बोर्ड है और इस कैरम बोर्ड में जो स्ट्राइकर है हमारा, उसकी गति कैसी हो रही है, तो हम क्या देखते हैं अब कि हम किसी बिंदु ए पर थे और दूसरे बिंदु बी पर चले गए, तो अब बिंदु ए से बिंदु बी की दूरी नापने के लिए हमारे पास में तरीका क्या है? पहले हम बिंदु ए की स्थिति का पता लगाएँगे कि वो पहले कहाँ है। इसके लिए हम यहाँ पर से एक लंब खींचेंगे जो एक्स अक्ष पर जाकर टिकेगा और ये जो बिंदु हो बिंदु होगा ये हो जाएगा हमारा एक्स वन। हम लोगों ने क्या माना है, ये है हमारा एक्स अक्ष और ये है हमारा वाई अक्ष, तो एक्स वन यहाँ मिल गया। इसी प्रकार इस बिंदु के लिए हम लंब खींचेंगे और यहाँ हमको एक्स टू मिल जाएगा। हम अगर एक लंब खींचते हैं वाई अक्ष पर तो हमको यहाँ पर वाई वन और इसी प्रकार यहाँ पर वाई टू मिल जाएगा। अब अगर हम ये देखना चाहें कि बिंदु ए को निर्देश तंत्र के अनुसार किस तरीके से दर्शाते हैं, तो हम बोलेंगे A X one comma Y one. ये चीज़ याद रखने की है, पहले x आता है फिर y आता है, ठीक है। उसी प्रकार मैं बिंदु B को बोल सकता हूँ, ये है x two comma Y two, और मैं इन दो संख्याओं के इन दो संख्याओं के बीच में कॉमा लगा के मैं इस तरीके से पूरे प्लेन में, पूरे समतल में कहीं पर भी बिंदु का की स्थिति को दर्शा सकता हूँ। मान लेते हैं कि कोई बिंदु यहाँ है, ठीक है, तो यहाँ पर आने वाला बिंदु क्या करेगा, यहाँ पर आने वाला बिंदु इस तरीके से हमको वाई तीन की स्थिति देगा और ये इसी तरीके से एक्स अक्ष पर लंब बनाकर एक्स तीन की गति देगा, स्थिति देगा। तो यहाँ हम बोल सकते हैं c बराबर एक्स तीन कॉमा वाई तीन। अब देखिए यहाँ पर शून्य है, ये सारी की सारी संख्याएँ धनात्मक है, तो इधर हमको x का मान ऋणात्मक में मिल जाएगा, लेकिन इससे कोई चिंता नहीं है। हम लोगों का मुख्य उद्देश्य है उस पॉइंट की, उस बिंदु की स्थिति का पता लगाना। अब अगर मैं इस बिंदु से यहाँ तक गति करता हूँ तो मैं इन दोनों बिंदुओं के बीच में एक सीधी रेखा खींच लेता हूँ, ठीक है, और ये सीधी रेखा इसका, इसकी अगर लंबाई में मैं नाप लूँ तो मुझे इसकी लंबाई नाप लेने से मुझे इनके इनके जो है स्थान में जो परिवर्तन हुआ है उसके बारे में पता चल जाएगा। इसी प्रकार अगर मैं इस बिंदु, मैं अपने अंगूठे की स्थिति पता लगाना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा, प्रेक्षण बिंदु यहाँ से ले लूँगा, यहाँ से ऊपर नीचे, और मैं तीसरा यहाँ देखिए, यहाँ अगर मैं 90 अंश पर इन दोनों अक्षों पर 90 अंश बनाने वाली कोई रेखा खींचूं तो वो तीसरा प्रेक्षण।
तीसरा अक्ष बन जाएगा। और उसके बाद में मैं किसी भी वस्तु का थ्री डी में भी स्थिति का अंदाजा लगा सकता हूं। तब मैं कैसे लिखूंगा, पॉइंट पी, पॉइंट पी बराबर X one comma Y one comma Z one, इस तरीके से प्रदर्शित करूंगा। और मेरा जेड एक्सिस दोनों ही अक्षों पर जिनका परस्पर में कोण कितना है नब्बे अंश, इन पर भी नब्बे अंश का कोण बनाती हुई एक रेखा मेरी जेड एक्सिस हो जाएगी। तो आप लोगों ने निर्देश तंत्र के बारे में समझा। इस पर कुछ अक्ष होते हैं जिन पर जो है दूरियां अंकित होती हैं, एक मूल बिंदु होता है और वहां पर बैठकर एक प्रेक्षक या ऑब्जर्वर जो है बिंदुओं की स्थिति का पता लगाता है। चलिए अब अगली बात क्या है कि जो जो निर्देश तंत्र होते हैं क्या इनके कुछ प्रकार हैं? ठीक है, तो निर्देश तंत्रों के प्रकार भी होते हैं। निर्देश तंत्र होते हैं दो प्रकार के। पहला प्रकार है, पहला प्रकार है अजड़त्वीय और दूसरा प्रकार है, दूसरा प्रकार है जड़त्वीय। ठीक है, तो जड़त्वीय और अजड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या होते हैं, चलिए इसके बारे में पता लगाते हैं। देखिए कि अजड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या होता है, जड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या होता है, इसको इंग्लिश में कहते हैं इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अब हम लोगों ने अभी तक न्यूटन की गति के नियम नहीं पढ़े हैं, लेकिन मैं फिर भी आपको बता दूं कि न्यूटन की गति का पहला नियम क्या कहता है। न्यूटन की गति के पहले नियम को हम जड़त्व का नियम भी कहते हैं। जड़त्व का नियम, जड़त्व का नियम, या इसी को हम कहते हैं न्यूटन का, न्यूटन का पहला नियम। ठीक है, तो इसका, इसका मतलब, इसका मतलब क्या होता है कि यदि कोई वस्तु विराम की अवस्था में है तो हमेशा विराम में ही रहेगी, और यदि कोई वस्तु एक समान गति से आगे बढ़ रही है तो वो एक समान गति से बिना दिशा को बदले आगे बढ़ रही होगी। कब? जब तक उस पर कोई बाहर से बल ना लगाया जाए। अब यहाँ देखते हैं कि इस नियम का पालन जितने भी निर्देश तंत्र कहते हैं करते हैं उन्हें हम जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहते हैं। मतलब अब इसमें क्या-क्या आएगा? पहला, यदि प्रेक्षक खुद विराम की अवस्था में बैठा हो, मतलब ये विराम निर्देश तंत्र हो गया। अगर प्रेक्षक स्वयं विराम की अवस्था में बैठा हो तो उसे चलने वाली वस्तु पर बाहर से लगने वाला कोई छद्म बल नजर नहीं आएगा, उसे धोखा या इल्यूजन नहीं होगा। दूसरी चीज है कि यदि प्रेक्षक खुद एक समान वेग से गति कर रहा हो तब भी उसे जड़त्वीय निर्देश तंत्र कह सकते हैं। लेकिन और यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर न्यूटन की गति के पहले नियम के साथ साथ सभी के सभी नियमों का पूर्णतः पालन होता है। ये बात तो हम समझ गए। अब अगली बात समझना है कि अजड़त्वीय निर्देश तंत्र होते कैसे होंगे। चलिए मैं आपको ये भी बता देता हूं।
तो अब जड़त्वीय नियम के जो है मतलब निर्देश तंत्र के जो गुण हैं वो क्या है? पहला जो हम लोगों ने बोला कि इस पर न्यूटन के सभी नियमों का पालन होता है, ठीक है। ये समदैशिक होते हैं, मतलब ये होता है कि अगर मैं यहाँ से उधर जाऊँ या उधर से इधर आऊँ, दोनों दोनों केसेस में दोनों ही आ, तरीकों से मेरी गति का जो है बिल्कुल सही अंदाज़ा या सही गणना की जा सकेगी, सही मापन किया जा सकेगा। इस पर दिशा के बदलने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए इसको समदैशिक कहते हैं। अगर मैं पृथ्वी पर बैठा हुआ हूँ और आप कोई गति कर रहे हैं तो आपको ये तो समझ में आ रहा है कि मैं अभी फिलहाल विराम की अवस्था में हूँ और आप मेरे सापेक्ष कोई गति कर रहे हैं। तो पृथ्वी के निर्देश तंत्र को हम लोग जो है स्थिर निर्देश तंत्र या जड़त्वीय निर्देश तंत्र कह सकते हैं और यहाँ पर भौतिक के सभी नियम जो है बिल्कुल पालन करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर सारे नियम का पालन हो रहा है तो न्यूटन का पहला नियम ही कहता है कि किसी वस्तु पर जब तक बल ना लगाया जाए उसकी गतिज अवस्था में परिवर्तन नहीं होगा, या दूसरे तरीके से कहें कि उसमें त्वरण नहीं होगा। तो त्वरण लाने के लिए बल लगाना आवश्यक हो जाता है कब? जब हम किसी जड़त्वीय निर्देश तंत्र से चीज़ों को मापन कर रहे हों। लेकिन इसके उलट अब क्या होगा ये देखिए, अजड़त्वीय निर्देश तंत्र ऐसे हैं जहां पर न्यूटन की गतियों का जो है कोई भी पालन नहीं होता है। अब इसका मतलब क्या हो सकता है, तो मैं आपको एक उदाहरण देता हूं कि मैं अपनी बस में खिड़की के पास में बैठा हुआ हूं, ठीक है, और मेरी बस आगे चल रही है। अगर मेरी बस जो है एक समान गति से चल रही होगी, मान लेते हैं कि 60 किलोमीटर प्रति घंटे की जो रफ्तार है उससे जो है बस इस तरफ आगे बढ़ रही है और यहाँ खिड़की से मैं खड़े होकर एक पेड़ को देख रहा हूँ, तो अब क्या होगा कि ये पेड़ जो है वो भी एक समान गति से मुझे पीछे जाता हुआ नजर आएगा। क्या इसमें कोई त्वरण हो रहा है? बिल्कुल नहीं हो रहा है। लेकिन अगर मैं ये बोलूँ कि ए, इस बस में कुछ त्वरण हो रहा है ए, तो इसके कारण मुझे ऐसा लगेगा कि इस पेड़ पर कोई बल लगा हुआ है एफ, और जिसके कारण ये पेड़ उस दिशा में ए की त्वरण से आगे बढ़ रहा है। तो इस पेड़ को जो स्थिर अवस्था में है के बावजूद मेरे अजड़त्वीय निर्देश तंत्र में होने के कारण बल लगता हुआ मुझे नजर आएगा, जो कि असल में है नहीं। तो इस बल को क्या कहते हैं? इस बल को कहते हैं छद्म बल, ठीक है, इसको बोलते हैं छद्म बल। अब अजड़त्वीय निर्देश तंत्र में पहले तो न्यूटन की गति का कोई पालन वालन नहीं होता है और यहाँ पर एक छद्म बल का अनुभव किया जा सकता है, ठीक है। अब जड़त्वीय निर्देश तंत्र के क्या क्या उदाहरण है? जड़त्वीय, मैं अजड़त्वीय की बात नहीं कर रहा हूं। तो जड़त्वीय निर्देश तंत्र जहां पर न्यूटन की गति के सारे नियमों का पालन होता है उसके उदाहरण है। पहला, अगर मैं पृथ्वी पर हूं और आप भी पृथ्वी पर हैं तो हम दोनों की गति एक समान और बराबर है, इसलिए आपकी तुलना में मैं विराम पर स्थित एक प्रेक्षक हूँ, ऑब्जर्वर हूँ। तो पृथ्वी का निर्देश तंत्र। फिर प्रयोगशाला का निर्देश तंत्र क्या होता है? अगर मैं किसी स्पेशल प्रयोगशाला में देखूँ तो वहाँ पर जो है अगर मैं किसी चीज़ का ऑब्जर्वेशन ले रहा हूँ, नापापन कर रहा हूँ, तब वो एक जड़त्वीय निर्देश तंत्र होगा। ईथर होता है क्या? ईथर होता है अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में। तो अगर मैं अंतरिक्ष में देखूं तब वहां पर भी जो निर्देश तंत्र है वो कैसा है? वो जड़त्व निर्देश तंत्र है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली बात है कि विराम और गति का मतलब क्या होता है। तो विराम और गति के लिए सबसे पहले हम बात कर लेंगे, हम एक निर्देश तंत्र बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारा निर्देश तंत्र है और निर्देश तंत्र पे हमको किसी वस्तु को बिंदु ए पर रख देते हैं। अगर समय के साथ इस बिंदु की स्थिति में कोई भी परिवर्तन ना हो तब हम इस स्थिति को विराम की स्थिति कहते हैं। फिर से, अगर समय बदलने के साथ साथ बिंदु की स्थिति में कोई भी परिवर्तन ना आए तो वह विराम की अवस्था में मानी जाती है। दूसरी बात, अगर समय मान लेते हैं कि इस अक्ष पर हम लोगों ने समय ले लिया, ठीक है, और इस अक्ष पर हम लोगों ने, यहाँ पर हम लोगों ने दूरी ले ली, ठीक है, यहाँ पर दूरी ले ली। अब मैं आपसे कह रहा हूँ कि जब t और यहाँ पर दूरी d है, तो जब t एक सेकंड था, शून्य सेकंड था, तब दूरी भी शून्य सेकंड थी। T के पाँच सेकंड होने पर दूरी 20 मीटर हो गई, t के 10 सेकंड होने पर दूरी 40 मीटर हो गई, t के 15 सेकंड होने पर दूरी 60 मीटर हो गई। अब हम क्या देख रहे हैं कि जैसे जैसे समय बदलता जा रहा है वैसे वैसे वस्तु की जो स्थिति है, जो दूरी है, वो बदलती जा रही है। इस प्रकार जब भी कोई वस्तु अपने आसपास या अपने निर्देश तंत्र के सापेक्ष समय के साथ में अपनी स्थिति में कोई परिवर्तन करे तो उसे क्या कहेंगे? उसे हम गति की अवस्था कहेंगे। चलिए, तो गति की अपेक्षा अब यहाँ पर गति भी दो प्रकार की हो सकती है। कैसी कैसी हो सकती है भाई? तो गति जो है दो प्रकार की होगी। पहला है गति के प्रकार, गति के प्रकार, ठीक है। तो पहला है निरपेक्ष गति, ठीक है, पहला है निरपेक्ष गति और दूसरा है, दूसरा है सापेक्ष गति। अब ये सापेक्ष और निरपेक्ष क्या है ये जो है बताइए भाई। तो निरपेक्ष गति, यदि यदि हमारा प्रेक्षक, यदि हमारा प्रेक्षक कैसा हो, विराम की अवस्था में हो, ठीक है, यदि हमारा प्रेक्षक विराम की अवस्था में हो और फिर हम कोई गति कर रहे हैं तो हमारी गति निरपेक्ष गति कहलाएगी। भाई हम लोगों ने अभी पिछले स्लाइड में क्या देखा कि हमारा प्रेक्षक यहीं बैठा था और हर बार जो है हम दूरी किससे नाप रहे थे, इसी से नाप रहे थे। तो ये तो विराम की अवस्था में है, तो यहाँ से हम पहले यहाँ गए, फिर यहाँ गए, फिर यहाँ गए, फिर यहाँ गए, इस प्रकार जो है हमारी जो हमारा जो लोकेशन है, हमारी जो स्थिति है उसमें बदलाव आया। और जब प्रेक्षक हमारा विराम की अवस्था पे हो तब हम कैसे बोलेंगे कि हम निरपेक्ष गति कर रहे हैं। लेकिन सापेक्ष गति का मतलब होता है कि यदि प्रेक्षक भी, प्रेक्षक भी कैसी गति कर रहा हो, एक समान गति कर रहा हो। अब एक समान गति का मतलब या तो वह नहीं, मतलब उसके प्रेक्षक भी गति कर रहा हो जिसके वेग में, जिसके, ठीक है, तो ये जो अगर प्रेक्षक भी गति कर रहा है तब हम क्या देखेंगे कि अब हमारी जो गति हो गई वो सापेक्ष हो गई। किसके सापेक्ष? प्रेक्षक के सापेक्ष, प्रेक्षक के सापेक्ष, ठीक है। अब यहाँ पर जो है इसके उदाहरण देखेंगे तो प्रेक्षक के सापेक्ष कैसी गति हो सकती है ये देखते हैं। चलिए, अब क्या हो रहा है कि यहाँ पर एक व्यक्ति जो है वो नीचे जमीन में खड़ा हुआ है और वो क्या देख रहा है कि एक ट्रेन जो है वो 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आगे जा रही है, लेकिन उस ट्रेन के अंदर एक व्यक्ति एक दशमलव दो किलोमीटर, एक दशमलव दो मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से पीछे जा रहा है। क्या हमको ये व्यक्ति आगे जाता हुआ नजर दिखा आएगा या पीछे जाता हुआ नजर आएगा? तो हमको ये व्यक्ति पीछे ही जाता हुआ नजर आएगा क्योंकि ट्रेन इस दिशा में जा रही है। तो यहाँ पर ये जो प्रेक्षक है उसके सापेक्ष दो चीज़ें जो है एक साथ गति कर रही हैं और इसकी गति इसके सापेक्ष, मतलब इस व्यक्ति की गति ट्रेन के सापेक्ष बदल जाती है, ठीक है। अब इसी तरीके से यहाँ देखिए कि भाई सड़कें, मकान, घड़ी, हाँ और पेड़, ये सारी चीज़ें जो है अपनी जगह पर स्थित होती हैं, लेकिन जब हम आगे बढ़ रहे होते हैं तो हमको बाकी सारी चीज़ें पीछे जाती हुई नज़र आती हैं। अब हम बन गए हैं प्रेक्षक और वो विराम अवस्था में रहने वाला जो वस्तु है वो भी पीछे जाता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि हम उसकी किस गति की तुलना कर रहे हैं, हम उसके सापेक्ष गति की तुलना कर रहे हैं। सापेक्ष गति का जो है अब देखिए यहाँ पर उदाहरण, मतलब पहले हम फॉर्मूला ही देख लेते हैं। तो वी ए बी का क्या मतलब होता है? वी ए बी जो, जो पहले आया उसके सापेक्ष, मतलब एक कौन है हमारा, प्रेक्षक है, वी प्रेक्षक है और बी वस्तु है, ठीक है। तो प्रेक्षक के सापेक्ष वस्तु की गति बराबर V A minus V B, ठीक है, सॉरी यहाँ पर वी बी माइनस वी है, ठीक है। प्रेक्षक के सापेक्ष वस्तु की गति तो V B minus V A. अब इसका उदाहरण देखेंगे, चलिए आइए। तो एक देखिए हम लोगों ने क्या दिखा था, हम लोगों ने देखा था वी ए बी बराबर वी बी ऋण वी ए, ये हमारा फॉर्मूला है। चलिए देखते हैं, 30 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से एक बस में बैठा एक व्यक्ति खंभे को देखता है, तो भाई बस की रफ्तार क्या है, वी बी मतलब क्या है, वी वी बस का मतलब है 30 किलोमीटर प्रति घंटा, और वी ए का वी मतलब खंभा, खंभा को इंग्लिश में बोलते हैं पोल, तो वी पोल क्या है? शून्य, क्योंकि खंभा तो भाई जमीन पर गड़ा हुआ है ना, ठीक है। अब हम क्या बोल रहे हैं, व्यक्ति के सापेक्ष खंभे की चाल ज्ञात करें। यहाँ ए के सापेक्ष बी की चाल निकालना है, उसी तरीके से यहाँ पर क्या निकालना है, वी बस के सापेक्ष पोल की चाल निकालना है। तो ये हो जाएगा वी पोल ऋण वी बस। अब यहाँ पर मान डाल देते हैं, तो पोल है शून्य और यहाँ पर ऋण और उसके बाद में बस की चाल है 30 किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात हमको देखने के लिए मिली। हम लोगों ने क्या देखा कि यहाँ पर ऋणात्मक चिन्ह हमको नजर आ रहा है, और ये ऋणात्मक चिन्ह क्या बोलता है कि जो ये दिशा थी वो बस की किस दिशा में है। बस की दिशा अगर इस तरफ है, हमारे दाएं हाथ, मेरे दाएं हाथ की तरफ है, तो फिर जो पेड़ की दिशा है वो उस व्यक्ति को उसके ऑपोजिट या उसके विपरीत दिशा में नजर आएगा। ये ऋण चिन्ह असल में दिशा बताता है, दिशा के बारे में हमको बता रहा है, ठीक है। तो जो ऋण चिन्ह है वो दिशा बता रहा है। एक व्यक्ति सामने जा रहा है तो उसको पेड़ किधर जाता हुआ नजर आता है, पीछे नजर। आपको भी ये बात पता है। चलिए अगली, अगली प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि दो कारें हैं, ए पहली कार का वी ए और दूसरी कार का वी बी। वी ए का मान क्या है, 25 किलोमीटर प्रति घंटा, 25 किलोमीटर प्रति घंटा, और वी बी का मान है 45 किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए जब तक आप सही ढंग से इकाइयां नहीं लिखेंगे आपको नंबर नहीं मिलने वाले हैं, तो आप इकाइयां लिखना ना भूलें। अब क्या बोल रहा है कि विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं, तो हम लोग मान लेते हैं कि वी ए का की जो दिशा है वो धनात्मक है, तो वी बी उसके विपरीत मतलब ऋणात्मक दिशा में चलेगी, उल्टी दिशा में चलेगी। अब क्या बोल रहा है कि कार बी के सापेक्ष ए की गति की गणना करें, तो हमको क्या निकालना है, वी बी ए, ठीक है। अब जो है हम जिसके सापेक्ष निकालना है, भाई किसके सापेक्ष किसकी गणना, गणना करना है, तो यहां पर आ जाएगा V A minus V B, यही तो आएगा, आएगा क्या, ठीक है। तो वी ए का जो है, हाँ, तो वी ए का मान क्या है, वी ए का मान है 25 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और वी बी का मान क्या है, ऋण लगाना है पहले, और वी बी का मान क्या है, वी बी का मान क्या है, ऋण 45 किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए ये ऋण और ये ऋण कोष्टक हटाते ही खत्म हो जाएगा, तो हमको मिलेगा 25 धन 45, इनको जोड़िए तो कितना आता है, तो यहाँ पर आ जाएगा 70 किलोमीटर प्रति घंटा। क्या ये राशि धनात्मक है या ऋणात्मक है? हम देखते हैं कि ये राशि धनात्मक है। इसका मतलब ये है कि वी बी को लगेगा कि वी अपनी दिशा में, वी ए अपनी दिशा में 70 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। अब क्या हम लोगों ने ऐसी कोई चीज़ देखी है? बिल्कुल देखी है। जब हम ट्रेन में बैठकर यात्रा कर रहे होते हैं, सफ़र कर रहे होते हैं, तब हम देखते हैं कि जब भी कोई ट्रेन हमारी विपरीत दिशा में चलती हुई आती है तो हमको ऐसा लगता है कि वो ट्रेन बहुत ही ज़्यादा तेज़ निकल गई। उसका कारण क्या है? क्योंकि वो जो आ, हमारी विपरीत दिशा में आने वाली ट्रेन है उसकी सापेक्ष गति हम दोनों की गति को जोड़कर जो आती है वो हमको समझ में आती है। इसलिए ही हमको विपरीत दिशा में जाने वाली ट्रेन बहुत ही तेज चलती हुई नजर आती है। इसके ऑपोजिट अगला प्रश्न देखिए। अगले प्रश्न में देख रहे हैं कि हमारे पास दो घोड़े हैं, पहला घोड़ा है वी ए और दूसरा घोड़ा है वी बी। ठीक है, हमारे दो घोड़ों का जो है वेग क्या है? पहला घोड़ा है पंद्रह किलोमीटर, पहला घोड़ा है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, और दूसरा घोड़ा है बीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब हमसे क्या पूछ रहा है? हमसे ये पूछ रहा है कि तेज घोड़े के सापेक्ष दूसरे घोड़े की चाल क्या होगी। तो तेज घोड़े की के सापेक्ष मतलब भाई हम वी ए बी करेंगे और यहाँ हो जाएगा वी बी ऋण, सॉरी वी बी ए करेंगे भाई, ठीक है, वी बी ए और यहाँ हो जाएगा वी वी ए बी होगा और यहाँ हो जाएगा वी ए ऋण वी बी. तो दूसरे घोड़े की चाल है यहाँ पर 20 किलोमीटर प्रति घंटा और पहले घोड़े की चाल क्या है 15 किलोमीटर प्रति घंटा। अब बताइए कि दूसरे घोड़े को पहला घोड़ा किस गति से बढ़ता हुआ नजर आएगा? तो 15 ऋण 20 मतलब यहाँ पर 5 किलोमीटर प्रति घंटा ये चाल है। और दूसरे घोड़े को ये लगेगा, दूसरे घोड़े को ये लगेगा कि पहला घोड़ा 5 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से पीछे जा रहा है। क्यों? मैं ज़्यादा तेज चल रहा हूं तो मुझसे कम तेज चलने वाला व्यक्ति मुझसे पीछे होगा ना। वही बात यहाँ पर है, तेज घोड़े को लगेगा कि धीमा घोड़ा इतनी गति से पीछे की ओर जा रहा है। ठीक है, तो हम लोगों ने कुछ अभ्यास प्रश्न देखे और हम लोगों ने सापेक्ष निरपेक्ष गति के बारे में सीखा। अब हम अगले वीडियो में कुछ और चीज़ें सीखेंगे, लेकिन अभी फिलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।